वाह, तो यहाँ पर कलर काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के, जिस हिसाब से इसका प्राइस है। गाइज आजकल आप सभी को UNBOXING काफ़ी मैं दिखा रहा हूँ, उसके पीछे रीज़न ये है कि हम एक से दो, दो से चार, चार से दस की तरफ बढ़ रहे हैं। मतलब हम लोग अपनी टीम को बढ़ा रहे हैं। एक दिन था कि मैं अकेला ही खुद वीडियो शूट करता था, उसको एडिट करता था, थंबनेल बनाता था, पब्लिश करता था। लेकिन आज जो है हमारे पास में इसके लिए पूरी टीम है, जिसमें कि वीडियो को शूट करने के लिए कैमरामैन हो गया, वीडियो एडिटर हो गया, या फिर कंटेंट राइटर की कई सारी हमारे साथ में लोग जुड़ चुके हैं जो ये सारे काम संभालते हैं। अब उनको काम करने के लिए हमें पीसी देना पड़ता है। तो आज मैंने ये इस बॉक्स में मंगवाया है एक एलसीडी, जो कि काफ़ी बजट एलसीडी है, क्योंकि आप सब लोग समझ सकते हो कि अगर टीम में ज़्यादा लोग बढ़ रहे हैं तो कहीं ना कहीं कॉस्ट की तरफ भी हमें देखना पड़ता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आप सभी के साथ में UNBOXING इसकी शेयर की जाए। ये मैंने अमेज़न से ऑर्डर किया है और काफ़ी कम प्राइस में मुझे मिल गया है। मैं आपको बताऊंगा भी कि एक्चुअल में कितने पैसे का मैंने इसे परचेज़ किया है और इसके अंदर कौन सा ब्रांड है। चलिए सबसे पहले तो अमेज़न का ये जो डिफ़ॉल्ट बॉक्स है वो मैं ओपन करता हूँ। खुल जा सिम सिम। भाई बॉक्स तो बड़ा लग रहा था, लेकिन इसके अंदर क्या है भाई, पोपट तो नहीं बन गया? दिखाओ दिखाओ भाई, ये क्या निकल रहा है इसके अंदर से। ये स्वयंवर की वरमाला, माननीय प्रधानमंत्री जी आ रहे हैं। चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं। तो गाइज़ ये अमेज़न का जो है डिफ़ॉल्ट पैकेजिंग बॉक्स है। मेन प्रोडक्ट का बॉक्स इसके अंदर है। आप देखोगे ये छोटा सा पैकेट निकला है, बड़े पैकेट के अंदर छोटा सा धमाल। ये Acer की तरफ से आता है, एक एलसीडी है। चलिए इसको हम साइड रखते हैं। आज की डेट में वैसे तो हम डेस्कटॉप वगैरह अपने यहाँ यूज़ नहीं करते हैं, केवल एक पीसी हमारे पास डेस्कटॉप है, बाकी सारे जितने भी सिस्टम हैं वो लैपटॉप हैं। अब होता ये है कि लैपटॉप की जो डिस्प्ले होती है 15 सेंटीमीटर 16 सेंटीमीटर के इस अराउंड रहता है, जहां पर जब कंटेंट राइटर की बात आती है, एक ही समय पर दो वेबसाइटें ओपन करना या फिर आपको कंटेंट को राइट करना है, पूरा दिन आपको काम करना है, तो वहां पर क्या होता है कि डिस्प्ले की हमें ज़रूरत पड़ती है जो कि एक बड़े साइज की हो, जिसपे कि सारे फॉन्ट अच्छे तरीके से हमें दिखाई दें और हम अपना काम अच्छे तरीके से कर सकें। तो ये जो मैंने LED monitor मंगवाया है, ये LED monitor HDMI port से कनेक्ट हो जाएगा, जो मैं हम लोग अपने लैपटॉप से कनेक्ट करने वाले हैं। तो इसको भी मैं अनबॉक्स कर रहा हूँ। बाकी इस बॉक्स पे भी कई सारी डिटेल मेंशन है, मैं आपको दिखा दूँ। तो आप देखोगे 22 centimetre full HD LED display है और यहाँ पर भी देखोगे तो 1920 और 1080p full HD display रहेगी। तो बाकी चीज़ आप यहाँ पे देख लेना। भाई इसका हम लोग ये भी टेस्ट कर रहे हैं टूटेगा या नहीं टूटेगा, है ना। देख रहे हो, डीएनए डीएनए करते हैं हम लोग पूरा पूरा। तो ये मेन कवर बॉक्स ओपन हो चुका है और इसके अंदर से सबसे पहले तो निकलता है ये एक एडाप्टर, जो कि इसको पावर देने के लिए है। एडाप्टर काफ़ी हल्का सा है। देखो आज की डेट में एक समय था कि monitor को इतना पावर की ज़रूरत होती थी, आज ये फ़ोन जैसे चार्जर से monitor चल रहे हैं। और ये क्या निकला है, वाह, ये स्टैंड है और ये मेन अंदर थर्माकोल के बॉक्स के अंदर ये है monitor. तो इसे हमें ओपन करने के लिए, और ये ओपन हो गया। अब जो है ये स्टैंड का पैड हो गया, ठीक है। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है, जो टेक्सचर है नीचे ग्रिपिंग अच्छी देगा इसको। और इसके अलावा ये डॉक्यूमेंटेशन का पार्ट होता है जिसमें कुछ यूज़र मैनुअल वगैरह मिल जाती हैं और एक फ्री में आपको एचडीएमआई केबल मिल जाती है और इसी के साथ में दो स्क्रू मिलते हैं जो कि इसको टाइट करने के लिए, और ये दो यूज़र गाइड हैं जिनकी कोई ज़रूरत होती नहीं हमें लगता monitor के अंदर। मेन प्रोडक्ट पे आते हैं तो ये हो गया हमारा monitor. थर्माकोल हमने हटा दिए और इनको कुछ ऐसे फेंकेंगे। अब निकल आओ इसके अंदर से। कितना मेहनत करने के बाद में वाह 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 मुंह दिखाई की रस्म पूरी किया जाए। तो गाइज ये है monitor और जो कि 22 इंच का है, ठीक है, बजट फ्रेंडली है। और अभी क्वालिटी कलर इसकी क्वालिटी भी हम देखेंगे, चेक करेंगे कैसा है। तो इसको सबसे पहले तो हम असेंबल कर लेते हैं। ये यहाँ पे गाइज लग चुका है। अब यहाँ पर ये जो monitor है इसमें कुछ खास तो होता नहीं है। पीछे की तरफ आप देखोगे तो यहाँ पर एचडीएमआई और वीजीए पोर्ट दिए गए हैं, पावर पॉइंट दिया गया है। और इसके अलावा ये यहाँ पर कुछ स्विच रहते हैं इसके कलर एडजस्ट करने के लिए या फिर पावर ऑन ऑफ करने के लिए। इसको हम यहाँ पर इस पर माउंट कर देते हैं। वाह, यहाँ से फिक्स हो चुका है। अब ये जो दो स्क्रू हमें दिए गए थे तो इन स्क्रू को हमें इस पर टाइट करना होगा इसको फिक्स करने के लिए। तो स्क्रू ड्राइवर तो हमारे पास है नहीं यार। ये क्या है, एक पतला है एक, अच्छा नहीं सेम ही है। दुर्गेश पेचकस लाओगे? चलो नहीं लाना पड़ेगा, चलो इसको बाद में टाइट कर लेना। तो गाइज इसका पावर ऑन करके हम दिखाते हैं इसको। पहले तो हम सेटअप करते हैं जहाँ पर इसको लगाना है। तो गाइज यहाँ पे कलर क्वालिटी आप देख सकते हो। अभी हमने इसको सेटअप कर लिया, सिस्टम से मैंने कनेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पर कलर काफ़ी अच्छे हैं डिस्प्ले के जिस हिसाब से इसका प्राइस है। और करीब सिक्स थाउजेंड रुपीज़ का मुझे अमेज़न से पड़ा हुआ है ये डिस्प्ले। तो अगर आपको भी परचेज़ करना है तो आप इसको ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं और बजट फ्रेंडली है और काफ़ी अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले है जो कि आप monitor अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं और जो भी आपका वर्क है इजीली इस पर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख करके बताइएगा। इसी तरीके के और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।